नमस्कार, मैं भाषा और आप देख रहे हैं padtal duniya bhar ki। जिस तरह से युद्ध की आशंका हम आपके साथ चर्चा कर रहे थे, आज की तारीख में Ukraine पर युद्ध हो गया। वहां पर जिस तरह से हवाई मार्ग हो या ज़मीन, दोनों तरफ से रूस की सेना घुस चुकी है, मिसाइल हमला हो चुका है। और इस पर हम आगे जानने के लिए कि किस तरह से यह जो युद्ध है यह अंतर्राष्ट्रीय कूटनीति में क्या नया डायमेंशन पैदा करेगा, किस तरह से इस युद्ध की स्थिति को देखा जा सकता है, इस पर हम बात करेंगे prabir purkayastha से। prabir, हम लंबे समय से चर्चा कर रहे थे कि जो युद्ध के बादल मंडरा रहे हैं वह बरसेंगे कि नहीं, लेकिन अंततः हमें दिखाई दिया कि युद्ध हो गया। हवाई मार्ग से और ज़मीनी मार्ग से दोनों से जो खबरें हमारे पास पहुंची हैं, हालांकि युद्ध के समय खबरों का पहुंचना भी छन छन कर होता है, लेकिन जो खबरें सामने हैं वह बता रही हैं कि चारों तरफ से Ukraine को घेर लिया गया है, अलग-अलग जगहों पे हमला है। स्थिति क्या है, इसे कैसे देखा जाए?
देखिए, पहली बात तो हमें मानना पड़ेगा, मैंने पिछले बार भी और पहले भी जो जिक्र किया था, हमें लग रहा था कि Putin जो कह रहा है वो चेस की गुट्टी इधर से उधर करने की है, वक्त है बातचीत की, शांति इससे आ सकती है, बशर्ते Putin को जो मांग है कि Ukraine NATO में न जाए और एक तरह से जो उन अस्त्रों को वहाँ पर न लाया जाए जिससे मॉस्को में पाँच आठ दस मिनट में मार, मार, मार हो सकती है।
मतलब आप कह रहे हैं कि जो न्यूक्लियर की बात थी, मिसाइल्स की बात थी, मिसाइल्स
मिसाइल्स की जो बात है, सिर्फ न्यूक्लियर नहीं, मिसाइल्स की जो बात है, intermediate range ballistic missile, short range ballistic missiles, इसकी वहाँ पर जो स्थापना होना NATO में, बाल्टिक्स में, रोमानिया में, पोलैंड में, जो मुख्य चीज़ बार बार Putin उठा रहे थे और Ukraine को लेकर ख़ास तौर से कि Ukraine में NATO न जाए, उसका बेसिक जो मांग था, तो लगातार ये कहा गया था NATO इसको मानने से इनकार करता है क्योंकि ये उसकी अधिकार है किसी को लेना और किसी देश को वहाँ जाने का। तो ये बात हमें लग रहा था कि कूटनीति जिस तरह चल रही थी उससे शायद इस ये सॉल्व हो सकती है, बातचीत आगे बढ़ सकती है। पर Putin किसी वजह से हो, उसको लगा कि अब रास्ता जंग से के अलावा कुछ रहा नहीं, तो उसने जंग, Russia ने जंग की बात सोची है और वहाँ पर जंग वाकई हो रहा है। तो इसमें ऐलान करके हो रहा है, घोषणा करके हो रहा है और उसका लक्ष्य क्या है वो भी बताया गया है कि Ukraine को डीमिलिटराइज करना बड़ी शब्द, बहुत कठिन शब्द है।
बाकायदा ऐलान करके हो रहा है।
डीमिलिटराइज करना एक मुल्क को जिसकी साइज़ छोटा नहीं है। यूरोप में अगर आयतन देखें, एरिया देखें, दूस, दूसरा सबसे बड़ा देश है, पॉपुलेशन के हिसाब से नहीं, एरिया के हिसाब से, तो अगर वो देखें तो एक बहुत बहुत बड़ा कड़ा डिमांड है, कह सकते हैं कि उस देश को एकदम न्यूट्रल बना देंगे, डीमिलिटराइज कर देंगे।
दूसरा सबसे बड़ा देश है। जी।
तो ये एक बहुत कठिन लक्ष्य उसने अपने लिए रखा है। एक तो ये बात है, मुझे नहीं लगता कि ये आसान है। और दूसरा डीनाजिफिकेशन, Ukraine के अंदर की जो नियो नाज़ी फोर्सेस वाकई उभर रहे थे तो उसको एकदम हम बंद करना चाहते। वो भी एक अंदरूनी एक देश के मामले में कैसे करेंगे वो पता नहीं चलता है क्या उसका लक्ष्य इसमें है। पर मिलिट्री लक्ष्य जो आपके यहाँ पर जो दिख रहा है साफ है कि kyiv एक लक्ष्य है, और जो मिलिट्री इंस्टॉलेशंस है उनको अभी तक जो खबर है उनको करीब करीब वो एयर डिफेंस को उन्होंने नाकाम कर दिया है, और मिलिट्री इंस्टॉलेशंस हवाई मार करने के जो होती है उनको भी वो नाकाम कर दिया है। तो अब ग्राउंड फोर्सेस जो है Ukraine में घुस रहे हैं और उन चेरनोबिल kyiv के रास्ता में पड़ता है।
चेरनोबिल तक आ, जी जी।
अगर आप देखें तो kyiv के रास्ता में चेरनोबिल पड़ता है, तो के चेरनोबिल इलाके में आए हैं। और कुछ खबरें हैं कि kyiv की 15 किलोमीटर या 8 किलोमीटर 20 किलोमीटर दूरी पे रूस की रूस की फोर्सेस हैं।
घेराबंदी कर ली उन्होंने।
दक्षिण में अगर जाएं, kyiv उनकी राजधानी है, दक्षिण में अगर जाएं तो वहाँ पर आप देखेंगे कि ओडेसा जो बहुत बड़ा शहर है उस पर हमला जारी है इस वक्त।
ये उसकी राजधानी है। जी जी। और वो बहुत अहम है क्योंकि वो ब्लैक सी से जोड़ता है।
बैक ब्लैक सी पर उस पर सबसे बड़ी जो बात है, वहाँ पर एक बहुत बड़ा हादसा हुआ था जहाँ पर बहुत सारे लोगों को मारा गया था एक बिल्डिंग में, उनकी ट्रेड यूनियन की बिल्डिंग थी, उसमें घुस के मारा गया था, जलाया गया था। तो रूसी सब सिंपथी रखने वाले, मतलब रूसी स्पीकिंग भाषा जो रूसी लैंग्वेज है वो बोलने वाले हैं, जिसकी बड़ी संख्या ईस्टर्न Ukraine Ukraine में है।
हम्म।
और दूसरी जो चीज़ें हैं कि आपका डॉनबास रीजन में हम बहुत बार चर्चा कर चुके हैं, जो दूसरा वहाँ पर ओब्लास्ट जिसे कहते हैं, प्रदेश हमारे भाषा में, तो डोनेट्स्क और लुगांस्क जो सेल्फ डिक्लेयर्ड रिपब्लिक्स है उनकी प्रोटेक्शन के लिए, और जो रूसी स्पीकिंग पॉपुलेशन है वो काफ़ी हद तक ईस्टर्न Ukraine में रहता है। तो उन इलाकों की वहाँ पर खारकोव ऊपर से शुरू होती है और डॉनबास तक वहाँ पर लगता है।
ये जो नक्शे पे दिखाई दे रहा है पूरा जो।
हाँ, नक्शे में जो दिखाई दे रहा है आप देखेंगे उन इलाकों में भी वहाँ पर सोल्जर्स आ रहे हैं। तो
एक मिनट आपसे prabir मैं जानना चाहूँगी कि जब Putin संबोधित कर रहे थे और उन्होंने कहा था कि हम शांति के लिए भेजेंगे अपनी सेना को, तो उन्होंने सिर्फ इन दो इलाकों की बात की थी। यहाँ पर जो सरकारें हैं जिसे सेपरेस्ट सेपरेटिस्ट फोर्सेस की गवर्नमेंट कहा जाता है, जो लंबे समय से अलग हैं, सिर्फ इसकी बात थी। लेकिन जब हमला हुआ तो दिखाई दे रहा है कि चारों तरफ से Ukraine को घेरा गया और जो सारे अहम शहर हैं वह हमले के निशाने पर हैं।
चारों नहीं, तीनों ओर से, ठीक है ना?
जी जी हाँ, चारों तरफ से, हाँ, तीन तीनों तरफ से, तीनों तरफ से, एक तरफ तो वहाँ समुद्र से, जी, ईस्ट से,
तो तीनों तरफ से, तीनों तरफ समुद्र से, ऊपर से और इधर ईस्ट से, तो ऊपर नीचे और इधर से घेरा है।
जी, हाँ,
इस इलाका तो दूसरे देशों से लगवा है, ठीक है ना?
देशों के पास है, हाँ जी।
तो तीन, ये जो आप कह रहे हैं बिल्कुल सही है कि इस वक्त जो Russia सिर्फ साफ है, वो जब उन्होंने मिलिट्री एक्शन का घोषणा किया उस दिन Putin ने कहा डीनाजिफिकेशन, डीमिलिटराइजेशन ऑफ Ukraine, उनको निरस्त करना और उनको डीनाजिफिकेशन करना, और ओडेसा में जिन लोगों ने हमला किया था उनको हम शिक्षा देंगे, ये सब बातें वो कह चुके हैं।
तो इरादा तो कुछ और लग रहा है
इस पर डीमिलिटराइजेशन का मतलब हथियार रखने की अधिकार Ukraine के पास ना हो, तो बहुत बड़ी बात हो जाती है। इसीलिए मैंने पहले कहा था, हाँ, अस्तित्व मतलब अब अस्तित्व आपकी रहेगी पर आप अस्त्र नहीं रख सकते, यह जो कहना मतलब हमसे जंग नहीं कर सकते।
जी, किसी देश के अस्तित्व का सवाल है। हम्म,
तो ये एक बहुत बड़ा बड़ा शर्त है और ये आखिरी शर्त है या शुरुआत की शर्त है, मतलब इस पे नेगोशिएशन होगा नहीं होगा बात की बात है। अभी तो जंग के हिसाब से दो चीज़ अहम अहमियत रखती है। एक, कोई जंग में सहायता करने के लिए Ukraine में आएगा नहीं, साफ है, क्योंकि रूस के साथ जंग करना NATO के लिए एक न्यूक्लियर वॉर करने के अलावा और कोई चारा होता नहीं।
तीसरे विश्व युद्ध की तरफ बढ़ना होगा।
और मतलब हमारी अस्तित्व, आपकी अस्तित्व, सब दुनिया की पूरे इंसानियत के अस्तित्व खतरे में होगा।
तो क्या आपको लगता है कि जो Ukraine को भरोसा लगातार america और NATO देश दे रहे थे कि वह उसके साथ हैं, क्योंकि लगातार वार्ता चल रही थी, लोग आ जा रहे थे, तो ये Ukraine को क्या बलि का बकरा बना दिया गया और रूस इस तरह से उसमें हमला बोल दिया उसने?
देखिए, ये तो हम पहले से कह भी रहे थे कि this is to fight Russia to the last Ukrainian. Ukrainian को वो दांव में रख रहे थे, इस शतरंज के खेल कहे या किसी और गेम का खेल कहे, इसमें बलि का बकरा तो Ukraine बन रहा था। तो वो इस चीज़ को समझ के क्यों पहले से रूस के साथ बातचीत नहीं करने के लिए तैयार था, ये कभी मुझे समझ में नहीं आया, क्योंकि साफ था जर्मनी हेलमेट भेज रहा है और ये कुछ टैंक के लिए कुछ जैवलिन अस्त्र भेज रहा है, उससे रूस रुकने वाला नहीं है, सबके लिए साफ था। तो क्यों Ukraine भी इस तरह से आ, क्या कहते हैं कि इस तरह के रवैया क्यों अपनाया था? उनको विश्वास था कि NATO अगर उसका साथ होगा, वेस्टर्न पावर्स उनके साथ होगा, तो रूस की हिम्मत नहीं पड़ेगी अटैक करने की, क्योंकि आखिर अस्त्र जो है फाइनेंशियल सैंक्शंस है और फाइनेंशियल सैंक्शंस अगर लागू होंगे तो Russia डर जाएगा। तो ये गलत फहमी थी, चाहे ये वेस्टर्न पावर्स की हो, चाहे ज़ेलेंस्की की हो, Ukraine की हो, ये उनकी ख्याल जो था गलत थी। हमें लग रहा था You Putin serious है, पर हमें लग रहा था शायद और एक दो महीना है क्योंकि चेस के मूव्स है, हो रहे हैं। हमने जो पहला कहा हाँ ये तो अगर शतरंज की बोर्ड ही Putin ने उलट दिया।
शतरंज की बाजी चल रही है, आगे पीछे चल रहे
तो एक नया खेल जो शुरू हो गया, इसके हमारी भी इस वक्त अंदाज़ा नहीं था कि इतना जल्दी होने वाला है। हमें लग रहा था डिप्लोमेसी की अभी भी वक्त है। जेलेंस्की क्यों डिप्लोमेसी के रास्ते में वो नहीं गया पहले, और क्यों पूरी तरह से वो विश्वास करता रहा कि NATO और वेस्टर्न पावर्स उनको प्रोटेक्शन दे सकते हैं, ये मुझे मालूम नहीं है। ये मिसकैलकुलेशन किसने क्यों की। अब जेलेंस्की की कल की जो बयान है उसमें वो कह रहे हैं कि हम न्यूट्रल होने के लिए तैयार हैं। ये वाक्य अगर तीन दिन पहले, चार दिन पहले कह देता तो ये जंग शायद होती ही नहीं। और यूरोप सिर्फ ने, यूरोप, NATO, जेलेंस्की, Ukraine, ये सब मिल के अगर इस रास्ते पे चलते तो जंग नहीं होता। जंग सही हुआ नहीं, क्यों? क्योंकि किसी गैर देश के ऊपर हमला करना अंतर्राष्ट्रीय कानून के खिलाफ है। तो ये है,
और भीषण मानवीय त्रासदी भी है, जिस तरह से हमारे पास तस्वीरें आ रही हैं कि लोग पलायन कर रहे हैं, भाग रहे हैं, भारतीय नागरिक भी गुहार लगा रहे हैं, स्टूडेंट्स फंसे हुए हैं।
तो उसके खिलाफ, हाँ, तो इसके लिए तो वो कहेंगे कि डॉनबास के जो पिछले आठ साल से बमबारी चल रहा है वो तब आपके आंसू कहाँ थी। वो सही भी है, उनके पास तो तस्वीरें हैं कि लगातार डॉनबास में बमबारी जारी रहा यूक्रेनियों, Ukraine के तरफ से। तो ये मैं दो मानवीय विचारों का टक्कर में मैं नहीं आना चाहता। मैं सिर्फ ये कहना चाहूँगा कि अंतर्राष्ट्रीय कानून के ख़िलाफ़ है ये, america NATO के कानून के ख़िलाफ़ नहीं, जो क्या कहते हैं एक rule based international order, rules जिसमें america तय करेगा रूल्स क्या है, उसकी बात नहीं कर रहा हूँ। अंतर्राष्ट्रीय कानून के ख़िलाफ़ है एक देश के बॉर्डर, जो स्थापित बॉर्डर है उसको अब उल्लंघन करके अब अपना ट्रूप्स अंदर भेजे किसी और देश में, तो ये तो गलत है। और इसका वक्त शायद Putin के पास था कि अभी भी बातचीत जारी रख के, तो इस तरह जंग में इतना क्यों गया, तो ये हम इस पर अंदाज़ा नहीं लगा सकते, ना कि हम उस देश को चला रहे हैं।
जी।
हमारा तो सिर्फ कहना है कि
और इससे एक जो बड़ा मुद्दा एक और जो जुड़ा हुआ है, जो भाषा का है, जो हमें नक्शे में भी दिखाई दे रहा है कि शुरू से जो बात थी कि डॉनबास और वो पूरा इलाका रूसी बोलने वाला इलाका है, और वहाँ पर अभी जो लग रहा है, जो इंटरवेंशन है, आप थोड़ा सा बताएं कि क्या यह भी कोशिश हो सकती है या रूसी रणनीति का हिस्सा हो सकता है कि यह जो पूरा इलाका है, खासतौर से जो नीपा नदी के इस साइड का है, उसमें कुछ हिस्सा तो दूसरे भाषा का भी है, लेकिन अभी जो पूरा कोशिश है ब्लैक सी से लेकर इधर तक एक लाइन खिंचती सी दिखाई दे रही है, तो क्या पीछे कुछ इरादा इस तरह का भी है कि रूसी बोलने वाला जो पूरा इलाका है, रूसी भाषा बोलने वाला पूरा इलाका है, उसमें अपना आधिपत्य सीधा या अप्रत्यक्ष स्थापित करने की योजना बन रही है कुछ?
देखिए, भविष्यवाणी करना तो खतरे से खाली नहीं है, ये तो हम देख ही चुके हैं अभी। तो ये अगर देखें कि क्या संभावनाएं हैं, तो एक तो है जो आपने पहले कहा था कि डॉनबास रीजन तक ही Ukraine में उनका हस्तक्षेप सीमित रहेगा, वो नहीं हो रहा है। न्यूट्रलाइज करने के बाद जो कह रहे हैं Ukraine को न्यूट्रलाइज कर देंगे, डीमिलिटराइज कर देंगे, तो ये अगर उनका लक्ष्य सफल होता है, मतलब kyiv को घेर लेते हैं, दूसरे मिलिट्री जो उनकी इंस्टॉलेशन है उसको वहाँ पर वो घेर लेते हैं, तो ये अगर वो सफल होते हैं तो क्या पीस क्या हो सकता है, शांति किस तरह से हो सकता है, वो देखने की बात है। मिलिट्री लक्ष्य अगर देखें तो उनका मिलिट्री लक्ष्य इस वक्त जो है नीपर नदी जिसकी बात अब कर रहे हैं उसमें तो ज़रूर है, पर kyiv को घेरने की है वो साफ दिखाई पड़ रहा है।
तो kyiv तो बिल्कुल अलग है और राजधानी है।
राजधानी है, नीपर नदी के दोनों तरफ है, ठीक है ना, ज़्यादातर थोड़ा इधर है पर दूसरी तरफ भी अगर आप देखें तो वहाँ भी नीपर नदी के उस पार भी kyiv का एक हिस्सा आता है।
जी।
तो kyiv पर वो kyiv को तो न्यूट्रलाइज करेंगे ही, साफ है, उसको तो घेर ही रहे हैं आपने जो कहा। इसके बाद ओडेसा, क्योंकि एक बहुत बड़ा पोर्ट है और वो उनकी जो रूसी स्पीकिंग इलाके जो है कह रहे हैं वो रूसी स्पीकिंग इलाके में आता है। तो
और ब्लैक सी पे पूरा कब्जा हो जाएगा इसके बाद, ये वाला पूरा हिस्सा है क्रीमिया से लेकर,
ब्लैक सी का जो आर्क है, आर्क है क्रीमिया से लेकर वहाँ तक वो पहुँच जाएगा। तो एक तो लगता है उस एरिया को वो कंट्रोल करेंगे, और दूसरी बात डॉनबास को कंट्रोल करेंगे तो साफ है। और खारकोव से लेकर डॉनबास तक ये क्या होगा, खारकोव ऊपर है, वो भी रूसी स्पीकिंग है, उसको लेके क्या होगा, क्या पूरा नीपा नदी की इस पार को अलग करेंगे, एक हिस्से को करेंगे, ये भविष्य की बात है। अभी भी मेरे ख्याल से नेगोशिएशंस और बातचीत से क्या हल निकलेगा वो देखना पड़ेगा। एक बात तो साफ है, डॉनबास को अलग कर ही देंगे, क्रीमिया को अलग कर ही चुके हैं, और क्या करेंगे वो अभी भी बताना मुश्किल है।
जिस पे सबसे ज़्यादा चर्चा है कि भाई सैंक्शंस लगाए जाएंगे, वो सैंक्शंस तेल के संदर्भ में कैसे होंगे, और जो नया विश्व ऑर्डर, क्योंकि न्यू वर्ल्ड ऑर्डर की तरफ Putin का ये दांव बताया जा रहा है कि अब वो अपने तरह से गेम चलाएंगे, तो ये जो संभावनाएं, आशंकाएं और युद्ध कैसे देखें हम इस इलाके में?
दो अलग अलग सवाल अब कर रहे हैं, थोड़ा सा मैं अलग उसको जवाब देता हूँ। पहली तो इकोनॉमिक इशू पे आए कि सैंक्शंस के अलावा वेस्टर्न पावर्स का और कुछ है नहीं उनके हाथ में, क्योंकि जंग करने की क्षमता में
यानी वो रिटेलिएट नहीं करेंगे इस
नहीं कर सकते हैं, क्योंकि नाभिकीय अस्त्र दोनों के पास है, इसका मतलब दुनिया ख़त्म हो जाना, तो वो तो समझते हैं। और इनके बीच में जंग कभी भी सीमित नहीं रहेगा, वो नाभिकीय अस्त्रों की प्रयोग हो जाएगा, एटॉम बम का इस्तेमाल हो जाएगा, ये मान के चलना चाहिए। क्योंकि अगर मिसाइल आ रहा है रूस से या america से तो उसको तो देखेंगे नहीं ना पहले क्या बॉम्ब है इस पर, ठीक है ना। तो वो रिटेलिएट, Russia को रूस कह भी चुकी है कि अगर रूस में मार होती है, रूस रूस के ऊपर अगर कोई इस, इस तरह की कोई आईसी मिसाइल अटैक होता है तो हम मान के चलेंगे ये एटॉमिक वेपन ही लेस करके ही ये मिसाइल है, तो हम उसकी उसी तरह जवाब देंगे।
कि बहुत बहुत बुरे परिणाम होंगे।
तो ये साफ है कि कोई भी जो अपने ऊपर एटॉम बॉम्ब होने की संभावना अगर होती है तो उसका रिटेलिएशन क्या होगा सभी जानते हैं। तो इसीलिए मैंने ये समझता हूँ कि मिलिट्री रिटेलिएशन या मिलिट्री इसमें कोई संभावना है इसको रूस को रोकने का। बचता है इकोनॉमिक सैंक्शन जिसकी बात हो रही है। इकोनॉमिक सैंक्शंस में दो अलग अलग चीज़ें मैं कहना चाहूँगा। एक तो है ऑयल और गैस को लेके, जो जिसका काफ़ी मात्रा में एक्सपोर्ट यूरोपियन यूनियन को होता है और ऑयल का एक्सपोर्ट ख़ास तौर से जो हैवी ऑयल होता है उसका एक्सपोर्ट america को होता है। तो ये दो एक्सपोर्ट्स पे अभी भी कोई सैंक्शन नहीं लगा लगा है दूसरे चीज़ों पे और फाइनेंशियल सैंक्शंस लगा है।
सैंक्शन नहीं लगे।
तो फाइनेंशियल सैंक्शंस एक तो रूस के लिए एक हित की बात है, क्योंकि जो लोग रूस से पैसा बाहर लेके भागना चाहते हैं उस पर रोक लग जाएगा, ठीक है ना। तो वो जो ऑलिगार्क्स कहते हैं उनकी जो लूट रूस में जारी है, तो ऑलिगार्क्स पैसे लेके इंग्लैंड में भागते हैं, लंदन ग्रैड इसीलिए कहते हैं। किसी ने टिप्पणी भी की है Russia से, अच्छी बात है, लंदन लंदन ग्रैड में पैसा जाना बंद हो जाएगा। तो ये सैंक्शन उनके लिए इतना बुरा नहीं है। पर सैंक्शंस ये ज़रूर है, ये जो Russia की और यूरेशिया की लार्जर जो इकोनॉमी है उसको अलग कर देगा। ख़ास तौर से यूरोप की लंबे अरसे के लिए जो दृष्टिकोण होगी कि रूस की गैस और ऑयल पर हम डिपेंडेंट ना हो। ये सैंक्शंस क्या होगा?
जो नया वर्ल्ड नया वर्ल्ड ऑर्डर का एक दांव खेला है, वो कैसे आप देखते हैं?
देखिए, नया वर्ल्ड ऑर्डर तो कहने की बात है, international लॉ है वही सबको सराहना करना चाहिए, सिर के ऊपर रखनी चाहिए। और ये international order, rule based international order जो यूरोप और america घोषणा करते फिरे हैं, ये तो हम बहुत दिन से कह रहे हैं। Settler colonial and colonial powers की, वाइट कंट्रीज़ की ये नियम वो दुनिया पर थोपना चाहती है, ठीक है ना, तो थोपना चाहते हैं। तो वो रूल बेस्ड international ऑर्डर नहीं, international लॉ ही सराखे रखना चाहिए। ये अगर करे तो Putin भी इस बार गलत है। और जब america ने इराक पे हमला किया था, लीबिया पे हमला किया था, अफगानिस्तान पे हमला किया था, वो सब गलत था।
अफगानिस्तान पे किया था।
तो ये जो हमले हैं इसको अंतर्राष्ट्रीयकरण कैसे किया जाए और फिर यूएन सिक्योरिटी काउंसिल बहस, वहाँ से डिसीजन हो, उस रास्ते पे क्या जा, चला जा सकता है, ये हमारे सामने सबसे बड़ा सवाल है। रूल बेस्ड international ऑर्डर जो जैसे मैंने कहा कि जी सेवन ने कायम करना चाहता था पुराने कॉलोनियल पावर्स, उसमें नया कॉलोनियल पावर america है और कनाडा भी उसमें जारी घुसे हुए हैं। तो इनकी जो चल रही थी वो अब चलना धीरे धीरे बंद हो रहा है, क्योंकि रूस और चीन सचमुच international प्लेयर्स है, सिक्योरिटी काउंसिल में भी है और हम भी कह रहे हैं हम भी प्लेयर हैं, हालांकि हम सिक्योरिटी काउंसिल में नहीं है। तो रूल बेस्ड ऑर्डर से international लॉ बेस्ड ऑर्डर की तरफ जानी चाहिए। यह क्या हो सकता है नहीं, ये देखना पड़ेगा। पर Ukraine इसका सबूत नहीं है कि हम international लॉ की तरफ चल रहे हैं।
तो हम ये अपनी निगाह बनाए रखेंगे और निश्चित तौर पर मुझे लगता है कि आज की तारीख में सबसे बड़ा खतरा ये है कि जो युद्ध की पूरी तैयारी है, युद्धोन्माद जिस तरह से फैलाया जा रहा है और युद्ध को ही एकमात्र रास्ते के तौर पर परोसने के लिए मीडिया का एक अच्छा खासा खेमा तैयार है, शायद वो अच्छे दिनों का संकेत नहीं है। शुक्रिया।